सुप्रभात हिमाचल तो अभी मौजूद हुए हैं आपके समक्ष हिमाचल पुर्देश की सुभा की ताजाखवरों के साथ तो आएए शुरू करते हैं बेना समय गवाय हुए नोन स्टोप ताजाखवरों के सिलस्री समर फेस्टिबल की तीसरी संध्या में हंसराज रगुबन्षी के गीतों पर जूमा रिज लोग द्रकारों के सिर चड़कर बोला कारिक्रम में सबसे पहले प्रदेश के लोग कलाकार प्रवेश निहार्टा ने मंच संभाला इन्होंने कई नाटियां हिमाजल का परसिद लोग संघित गाकर दर्शकों को नचाया इसके बाद लोग गाय करनेर दाना ने भी शांदार प्रस्तुती दी दिलीप सिर्मोरी ने भी नाटियों पर धमाल मचाया पहड़ी लोग गायक हेमन शर्मा ने भी खूब रंग जमाया इसके बाद स्टार कलाकार हंसराज डगुमाशी ने मंच संभारा दर्शकों ने सीटियों बजाकर इनका स्वागत किया वहीं आज समर फेस्टिबल की अंतिम संध्या पंजाबी नाइट होग इसमें पंजाबी स्टार कलाकार गुरु रंधाबा मुख्या कर्शन होंगे केंदर ने हिवाचल के लिए साथ नए इना मंडियों को दी मंजूरी दो करोड दस लाक रुपे जा दी केंदर सरकार ने हिवाचल प्रदेश के विन दिलों के लिए साथ नए नैशनल एग्रिकल्चर मार्केट इना मंडियों को मंजूरी दे दी है इस से पहले केंदर से मंजूर हुई 19 मंडियों में ओनलाइन कारोबार हो रहा है और ये सबी मंडियां केंदर सरकार के पोर्टल से जुड़ी हुई है साथ नए इना मंडियां विक्सित करने के लिए केंदर सरकार ने 2 क्रोड 10 लाक रुपे जारी किये है आभी तक कुल 1,24,407 किसान 1,976 विपारी 66 क्रिशि उदपादक समोह इना मंडियों में पंजवित है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के साथ बैठक में मोबाइल साथ नहीं ले जा सकेंगे मुख्य सचिव प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 16 और 17 जून को धर्मशाला में होने वाली देश भर के मुख्य सचिवों की महत्पुन बैठक की अधिक्ष्टा करेंगे इस बैठक में हिस्सा लेने वाले मुख्य सचिवों को अपने साथ मोबाइल फोन ले जाने पर पावंदी रहेगी गोपनियता के कारणों से ये फैंसला लिया गया है प्रधान मंत्री के अभी तक के प्रोग्राम के अनुसार वह 16 जून को धोपर करीब 12 बजे धर्मशाला के साई मेदान पहुंचेंगे यहां से वो सीडे एच पी सीए स्टेडिये में बैठक में भाग लेने के लिए जाएंगे यहां करीब 12 से लेकर 9 बजे तक मुख्य सचिवों के साथ बैठक करेंगे दिल की बिमारियों को दूर करेगा कदू का पाउडर नोनी विश्वदाले के बिदार्थियों ने किया शोद कदू के बने पाउडर का हलबा खाने और इसका सूप पीने से दिल की बिमारियों को दूर किया जा सकता है सोलन जिले के नोनी विश्वदाले ने कद्दू पर शोद कर इसका पाउडर त्यार किया है यहाँ पाउडर साल भर खराब नहीं होगा इसे जल्द बाजार नोतारने की त्यारी है जिसके बाद यह आसानी से उपलवध हो सकेगा वहीं शोद के दोरा नोनी विशुदाले के फूट साइंस विभा के विदार्थी ने पाया कि कद्दू में मौझूद मेगनीशियम दिल को सुवस्त रखने में मदद करता है नाइना देवी में अवैद ख्यार काटने में दो हपते बाद दायर होगी चार शीट वन विभा के अधिकारियों कर्मचारियों समेथ सत्तर को बनाया आरोपी श्री नाइना देवी जी वन रेंज में फर्वरी 2018 में हुए ख्यार के अवैद कटान के मामले में दो सबताहा बाद चार शीट दाय होगी वन विभा के पंदरा दिकारियों और कर्मचारियों समेथ सत्तर लोगों को इसमें अभी तक आरोपी बनाया गया है विजलेंस फाइल त्यार कर रही है इसमें और कई आरोपी शामिल हो सकते हैं बता दें कि वन रेंज की पांच बीट सलोहा, भांगडा, बढ़ोहो, कोट और बसी में करीब 18,000 खैर के पेड़ों पर कुलहाडी चली थी विभाग नें की कीमत करीब 35 क्रोड आंकी है महिला यात्री को हमीरपूर में अड़े पर छोड़ कर बस ले गया चालक चार टीसी प्रबंध इन रेशक ने दिये चार शिट करने के आदिश चालक की लाप रोहाई से हिमाचल पत परिवहन दिगम अचार टीसी बस में बेटी के साथ सफर कर रही महिला को परिशानी जहने पड़ी महिला पिछले कल सुबह नो बचकर पांच मिनट पर शिमला आईस बीटी से रोडु चामूंडा बस में ज्वाला जी जाने के लिए स्वार हुई हमीरपूर बस अड़े में महिला बेटी के साल सोचा ले जाने के लिए बस से ये उतरी और लेकिन लोटने पर बस काउंटर पर नहीं थी मामले की शिकायत आचार टीसी के परवंध निदेशक संदीव कुमार को की गई की परवंध निदेशक ने तुरंद कारवाही करते हुए ड्यूटी में लापरवाई बढ़तने पर चालक को चारशीट करने के आदेश दे दिये हैं वहीं शिमला के सुनी की रहने वाली संगीता ने बताया कि बुदवार को उनकी बेटी को वाई स्कूल ज्वाला जी में लाप्टो मिलना था इसलिए मंगलवार को ज्वाला जी जा रहे थे हमिरपूर बस अड़े में चालक ने कहा कि थोड़ी देर बस रुकेगी हिमाचल के बहुचर्चित छात्रविती घोटाले में ITFT संस्थान परमुक गिर्फतार हिमाचल प्रदेश के बहुचर्चित दोसो पैंसर क्रोड से अधिके छात्रविती घोटाले में CBI ने ITFT संस्थान मोहाली के पर्मुक मुकेश कुमार को चंडिगर से गिर्फ़तार किया है इस संस्थान पर सबसे ज़्यादा 40 क्रोड की स्कोलर्शिप हडपने का आरोप है CBI को काफी समय से आरोपी की तलाश थी अब तक इस मामले में विविन संस्थानों के 25 से ज़्यादा लोगों के गिर्फ़तारी की जा चुकी है हिमाचल राज के अध्यापक संग के अध्यक्ष विरेंदर चोहान की याचिका खारिज जाना होगा चमबा हिमाचल प्रदेश राज के अध्यापक संग के प्रदेश अध्यक्ष विरेंदर चोहान के स्तानंत्रन आदेशों को चुनोती देने वाली याचिका खारिज होगी है चोहान को अब जिला चमबा के चांजु स्कूल में जाना होगा चोहान के स्थानंत्रन आदेश को प्रदेश हाई खोड ने उचित धराया है इसी कड़ी में पिछले कल चोहान को शिमलास्तित रजहाना स्कूल से उच्छ शिक्षन देशाले ने पदभार मुक्त भी कर दिया है नियाधिश तलोक सिंग चोहान और नियाधिश सीवी बारोवालिय की खंटवीट ने कहा कि याचिका करता वर्ष 2008 से शिमला के आसपास ही नोकरी कर रहा था इस तीती में अस्तान अंत्रन आदेशों को या कहका चुनोती नहीं दे सकता कि उसका अस्तान अंत्रन राजनितिक द्विश के करण हुआ है हिमाचल के 19,847 मेधावियों को आज मिलेंगे लैप्टोप CM जैराम 13 से करेंगे सामवाद हिमाचल प्रदेश के स्कूल कोलेजों में पढ़ने वाले 19,847 मेधावियों को आज लैप्टोप मिलेंगे मंडी के पड़ल मेधान में लैप्टोप वितन का राज्यस तर्यकार करम होगा इस दोरान मुख्यमंत्री जैराम ठाकू 2900 मेधावियों को लैप्टोप देंगे शेश मेधावियों को विधान सवास्तर पर लैप्टोप दिये जाएंगे प्रदेश के 55 स्तानों पर आज लैप्टोप का बंडन होगा मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर 13 स्कूलों में मैधावियों से इस दोरान समवाद भी करेंगे इसके लावा पूर मुख्यमंत्री धूमल सहित सभी मंत्री विधाईक और चेर्मेन अपने अपने हलकों में लैपटोप वितन करेंगे शिक्षा मंतरी गोविन सिंग ठागुर आज मंडी के राजिस्तरे कालकरम में मुझूद रहेंगे पैंशनर्स वेलफेर एस्जेशन ने मांगों को लेकर मुख्य मंतरी को सौंपा ग्यापन पैंशनर्स वेलफेर एस्टेशन हिमाचल प्रदेश का एक प्रतिनी दिमंडल एस्पोसेशन के प्रदेश प्रदेश प्रभान, आत्मा राम शर्मा की अधेशतर में मुख्य मंतरी जेराम ठाकूर से मांगों के संबध मैं प्रदेश सच्वाले में मिला और मुख्य मांगों से संबंदित एक ग्यापन सोंपा उन्होंने मुख्य मंत्री से अगरह किया कि पैंशनर्स की मांगों पर मंथन के लिए एसोशेशन की नव निर्वाचित कारेकानी को शिगर बुलाया जाए वहीं सी दोरान मुख्य मंत्री ने संबंदित एक ग्यापन सोंपा उन्होंने मुख्य मंत्री से बैठक करवाने का आचवाचन दिया मुख्य मांगों में जे सी सी की बैठक 2016 के बाद सेवा निवरित पैंशनर्स की पैंशन का शिगर पुना निधारन 65-75 वर्ष की आयो पर जिए गए करमशा 5-10 वो 15 प्रतिशत पैंशन भते का निधान 6 वितन आयो के नुसार प्रदत पुना निधारित मुल पैंशन पर नि शामिल है तो ये थे आज सुभा के मुख्य समाचार तो दाजा खबरों को पाने के लिए चैनल तो जुरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पर बोचिंग जैहिंग जैहिमाचर